हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से Career Defence School में। आज हम यहाँ पे बात करेंगे और साथ में कंपेयर करेंगे आर्मी टीएस और नेवी टीएस को। लेकिन उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे YouTube channel Career Defence School को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और डिफेंस रिलेटेड सभी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। यदि आप भी अपने बच्चे को प्लस टू के बाद डिफेंस फोर्सेस के माध्यम से ग्रेजुएशन, बीटेक जैसे कोर्सेज करवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। जो बच्चे प्लस टू में 70% मार्क्स स्कोर कर लेते हैं, मींस फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में ओवरऑल जो है 70% मार्क्स स्कोर कर लेते हैं, तो आपको ये फायदा है कि आप डायरेक्ट ऑफिसर बन सकते हैं। बीटेक जो 4 साल का कोर्स होता है वो भी डिफेंस फोर्सेज आपको करवाएंगी और उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग और तैयारी करवाएगी। जो भी हम आपको गाइड करते हैं, वीडियोस बनाते हैं, उसमें हमारा टारगेट यही है कि आपको खर्चा ना करना पड़े, मीन्स जो आपका खर्चा है वो कम से कम हो। अगर आपका बच्चा 9th class में सैनिक स्कूल में, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल में या गुरुकुल में सिलेक्ट नहीं हो पाया है तो आपको निराश होने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, हार मानने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। उन बच्चों को ये पता ही नहीं है कि अगर आप आगे तैयारी करते रहें 10th में, प्लस वन में, प्लस टू में, तो आप डायरेक्ट सीडीएस के लिए, इंडियन आर्मी टीईएस के लिए, इंडियन नेवी टीएस का फॉर्म भर सकते हैं। ये लोगों को पता ही नहीं है, लोग हार मान के बैठ जाते हैं, लोग छोड़ ही देते हैं, 9th के बाद तैयारी नहीं करवाते हैं। ठीक है, तो एक बार तो आपका बच्चा 9th class में तब फेल होता है जब वो टाइम से प्रॉपर तैयारी नहीं करता, उसकी एज निकल जाती है, उनको प्रॉपर नॉलेज नहीं होती है। और दोबारा वो तब फेल होता है जब 9th के बाद आप सोचते हैं कि कोई ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है, तो तैयारी करवाते ही नहीं है बच्चे की। तो ऐसा नहीं है। तो बच्चे को अगर आप 9th के बाद 10th में, 11th में, प्लस टू में अगर आप प्रॉपर तैयारी करवाते हैं तो आप बच्चे को ऑफिसर बना सकते हैं। और एक चीज़ और, जो ऑफिसर्स की जो सैलरी रहती है वो 70 से 80 हज़ार रुपये पर मंथ के अकॉर्डिंग रहती है। ठीक है, तो चलिए जानते हैं आर्मी टीएस और नेवी टीएस में कौन सा जो ऑप्शन है वो आपके लिए बेटर रहेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी की। तो यहाँ पे जो है आर्मी टीएस के लिए आपको मिनिमम 70% मार्क्स जो हैं वो रिक्वायर्ड रहते हैं। ठीक है, आर्मी टीएस की जो कट ऑफ है 76, 80, 85 और 88 इस रेंज में आती है। 76 यहाँ पे इसलिए इंक्लूड किया गया है क्योंकि 2017 या 18 की कट ऑफ में 76 जो है कट ऑफ आई थी। ठीक है, तो यहाँ पे आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के जो है मार्क्स मेंशन करने होते हैं। तो वहीं नेवी टेक में क्या है, नेवी टेक में भी आपको सेम 70% मार्क्स तो स्कोर करने ही होते हैं, प्लस जेईई मेंस के जो मार्क्स है, पहले तो मार्क्स मांगते थे, अब परसेंटाइल और रैंक के बेसिस पर कॉल अप लेटर आता है।
तो अब बात करते हैं एसएसबी बोर्ड्स की। जो एसएसबी बोर्ड्स हैं आर्मी टीएस के लिए वो हैं भोपाल, इलाहाबाद, बेंगलोर, बहुत सारे सेंटर्स दे दिए जाते हैं। और वहीं बात करते हैं नेवी टीएस में, तो यहाँ पे जो एसएसबी बोर्ड है कोयम्बटूर, विशाखापट्टनम, वाइजैग और बेंगलोर, और अभी रिसेंटली कोलकाता में भी खुला है, लेकिन अभी एसएसबी स्टार्ट नहीं हुआ है, तो अभी इसके बारे में कुछ हम कह नहीं सकते हैं, ठीक है। अब आर्मी टीएस की जो ट्रेनिंग है वो ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकेडमी गया में चार साल की होती है। सेम चीज़ आपकी नेवी टेक में रहेगी, वो जो है आपकी आईएनए एजिमाला केरला में चार साल की जो है ट्रेनिंग रहेगी। दोनों में ही आपको टेक्निकल काम मिलेगा, ठीक है, मीन्स आप जो है टेक्निकल ऑफिसर बनेंगे। इन दोनों की जो एसएसबी होती है, क्या हार्डशिप्स होती हैं, तो चलिए उनके बारे में बात करते हैं। आर्मी टीएस में वो आपसे कैलकुलेटिव क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, इंडियन आर्मी के बारे में पूछ सकते हैं, तो वहीं नेवी टेक में वो आपसे नेवी के साथ साथ आपसे वो नया नया करंट अफेयर्स के बारे में पूछ सकते हैं। अगर बात करें इसकी स्क्रीनिंग की, तो आर्मी टीएस की जो स्क्रीनिंग है अ बिट हार्ड होती है, मीन्स कंपटीशन यहाँ पे ज़्यादा है। और नेवी टेक की जो स्क्रीनिंग है वो इजी मानी जाती है, क्योंकि यहाँ पे इतने लड़के अप्लाई नहीं करते हैं। कुछ लोग जो हैं वो दूर होने की वजह से मना कर देते हैं, बहुत कम ही लोग जो हैं इंटरेस्टेड रहते हैं। इसमें जो है आर्मी टीएस में जो है फोर्थ ईयर में आपको सैलरी मिलती है, ठीक है। स्टेपन कितना मिलता है आपको? Fifty six thousand one hundred rupees plus D A plus other allowances. Same आपकी जो सैलरी है वो नेवी टेक में भी है, fifty six thousand one hundred rupees plus D A plus other allowances like G P A वगैरह, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं इनके प्रमोशंस की। नेवी टेक में आईएनए में प्रमोशन जो है अ बिट फास्ट होता है as compare to army TS के। नेवी टेक में रियर एडमिरल तक आप जा सकते हैं, कुछ तो उससे भी पहले रिटायर हो जाते हैं। तो वहीं आर्मी टीएस में मैक्सिमम मेजर जनरल तक पहुंच जाते हैं, कुछ लोग ब्रिगेडियर, कुछ कर्नल में ही रिटायर हो जाते हैं। दोनों में से किसी में भी रिटन एग्जाम नहीं होता है। डायरेक्ट एसएसबी का कॉल लेटर आता है on the basis of percentage and percentile plus JEE mains के मार्क्स के बेसिस पर। एसएसबी के सेंटर्स दोनों में ही मैंने आपको बता दिए हैं, दोनों का डिफिकल्टी लेवल भी आपको बता दिया। इसके बाद मेडिकल दोनों में तुरंत हो जाता है। जब मेरिट लिस्ट आती है आर्मी टीएस और नेवी टेक की, तो उसमें जो है मैक्सिमम कैंडिडेट्स जो हैं वो आउट हो जाते हैं, क्योंकि इसके लिए आपको काफ़ी अच्छा स्कोर करना ज़रूरी है। Apart from that, after the completion of your joining, army TS की जो लाइफ है वो थोड़ी ठीक रहती है, क्योंकि आपको मेजर सिटीज़ मिलती हैं, बॉर्डर एरियाज़ में नहीं जाना पड़ता। नेवी टेक में अगर आप टेक्निकल हैं, आपको मरीन में भेजा जाएगा, शिप में भेजा जाएगा, ये सारी चीज़ें आपको सर्व करनी पड़ेगी। यदि कोई एक्सप्लोरर है तो उसके लिए एक अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। तो आर्मी टीएस में जो है आपको आ, सारी कैंट की जो सारी फैसिलिटीज़ हैं वो मतलब आप अवेल कर सकते हैं। इंडियन नेवी में अगर आप टेक्निकल लाइन में है तो आप कुछ और सेक्टर भी चूज़ कर सकते हैं, like mechanical engineering, electrical, power and radio, logistic वगैरह आपको मिल जाती हैं।
नेवी टेक में कोस्टल लाइन पर आपकी पोस्टिंग हो सकती है। आर्मी टीएस में आपकी जो पोस्टिंग रहेगी वो northern area, eastern area, north east area, western area में आपकी पोस्टिंग हो सकती है। तो ये था complete analysis army TS versus navy tech का। यदि आप भी अपने बच्चे को ऑफिसर बनाना चाहते हैं प्लस टू के बाद, तो आप हमारी हेल्पलाइन नंबर seven four one double nine double nine double two eight पर कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हैं।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।